तो अलेकुम वेलकम बैक टो चैनल गैलक्सी मोटो एडवेंचर तो अभी फिर से गाड़ी में आ गए हैं एक्चुली मैंने यह एक ऑनलाइन में इसका सॉकेट यहां पर यहां से एक सॉकेट लगेगा उसमें यह एक स्टेंशन हो जागा बैसिकली एक स्टेंशन है सॉकेट को यह भी इंस्टॉल करेंगे गाड़ी में और यह एमाजन से मगाया है देखते हैं यह कैसा काम करता है आप लोगों इसके बारे में पूरा डिटेश बिए अन्वाक्स करते हैं इस तरह का है यहां पर अब दो यूजबी पोर्ड भी है इससे आप चार्ज भी कर सकते हैं यह शादी स्टिक होता है यहां देखना पड़े अपकों के पहले इसको देरी चाहिए तरह करते हैं में आपकों के चाहिए ऐस में यहां आपकों कि पूर्ड कि बढ़ास प्रीटा करते हैं जबढ़कों कट प्तांव कि अधिक में में रुटेंगे गाए आपकों कि गर देकाए श्बैंड रख जड़े हैं भूंस इसमें इस इंस्टोल करके देटे हैं कम करते हैं इन किया यह नीचे मेरा एक्मास्विया लाइट लागा होगा यह सब्सक्राइट सब्सक्राइट शार खालता है या की आगया लगे लगे हैं लो कम करना है इसको अब यहां सिर्फ बन करें यह अल्वेज ओन रहेगा यह एक लेरा कार में एक एक्स्ट्रा यह शायद पोर्ट्रोनिक्स का है यह FM रिसीवर भी है इसे आप Bluetooth से बात भी कर सकते हैंड यह भी इसमें लग जाएगा क्योंकि यह एक ही पोर्ट था बोलके यह लाइट ही ल गिल्गा फोका पोर्च मिल गा इसमें क्रीम का टेप मीला है इसमें इसमें कहीं श्टिक करके यह इस तरफ कही लगा बेटा日本 इसमेंड इंस्टॉल करेंहें यहां इससे छोड़ teen Heald I am तो अभी इसको इंस्टाप कर दिये है इसमें 3M का टेप से भी लगा देंगे तो यह काम बढ़िया होना चाहिए अब यह कितना डियूरिबल है यह स्टिकर 3M का जो स्टिकर है यह देखना पड़ेगा तो यह सिग्रेट एक्स्टेंशन का जो सिग्रेट लाइटर एक्स्टेंशन पूरी तरीका से लग गिया है यह देखिए और इसमें मैंने यह मेरा यूएजबी मुबाइल चार्जर था यह और यह फोन रिसीवर दिया मैंने हैंस फ्री का काम करता है यह भी मैंने लगा दिया है यह मेरे पास था पोर्ट्रोनिक्स का और यह यह एम्बेंड लाइट का आपका जो स्वेज है सॉकेटर वो भी लगा दिया और यह प्लस इसक इसके नीचे में दो यूएजबी पोर्ट है इससे भी आप मुबाइल चार्ज कर सकते हैं वायर लगा के और यह दिखता कुछ इस तरीके से मैं दिखा रहा हूँ है चार्जिंग का इसका वोल्ड दिखाता है यह दिखा रहा है इसके नीचे तीन स्वेज है जो कोई भी जो भी सॉकेट में आपको लाइन चाहिए आप उसको प्रेस कर दीजिए एक ब्लू लाइडिया जलना चालना दिए और तब यह वाले है और फिर इसको जल जल गया है तो फिर इसको आफ करना के-दियां से यह दो सॉकेट में भी आवर चलें यह बहां होकी है इसमें बीच वाला क्याएन dal का यह इंच आओं होना फिर इसको अगर ऊक्तिक्त चालना ऐ तो यह वालों रीके-दिर पलॉद मुआ लगाने का तो प्रोसीजर मैंने आपको देखाया यह लगा के भी आपको देखाया और इसका यूजज मैं एक दो दिन अभी किया हूँ कोई प्रॉब्लम नहीं आया मुझे यूजज में तो यही इतना ही रहा आज के लिए और फिर देखाते हैं कुछ नहीं है